ओम स्री गनेश आनमा दोस्तों ओम कनपती समधान यूटूब चैनल में आपका हरदिक स्वागत है दोस्तों हम आज बात करने बाले हैं आज के वरस्य क्राशि फले के बारे में आज के दिन इनको किन चीजों से फाइदा होगा और किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा और साथ ही इनका बिजनेस और विप्षाई कैसा रहेगा केरियर कैसा रहेगा घर बरिवार कैसा रहेगा और इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी और साथ ही स्वास्तिकी महत्मून जानकारी भी हम आपको देंगे और आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बनाने के लिए एक उपाई भी बताएंगे दोस्तों वीडियो आगे सुरू करणे से पहले मेरे आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप इस चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में लोटिफिकेशन की बेल को भी दबाएंगे जिससे आप तक समय समय पर नहीं नहीं महत्मून वीडियो पहुंच सके अगर रहेंगे और आपके कारियों की तारिफ हो गी इससे आपका मन अतीप्रसन रहेगा आपके कारिये सफलता पूरत पूरे हो जाएंगे और आज आर्तिकलाब होने के कारण आप तनाव और चिंत्ता से गुप्त रहेंगे जियां दोस्तों आपके पुराने छुटे वे कारी आज पूरे होंगे दोस्तों गिरह नक्षक्त्रों के मताबिक सफलता आज आज आपके कदम चुमेगी साम के समय तक कोई रुका हुआ काम बनने की उम्मीद नजर आ रही है आप किसी पुराने बंद पड़े कारोबार को दो बारा सुरू करने का विचार भी कर सकते हैं दोस्तों बात कर लेते हैं आपकी नेगेटिव बातों के बारे में आज नकारात्मक विचारों से आप बचें दोस्तों आपकी नेगेटिव और नकारात्मक सोची सबसे बड़ी नुकसान दायक से धोगी इससे आपका मनुबल कम हो जाएगा इसलिए आप विचारों में सकारात्मक बनाए रखें और पिता की सियत को लेकर भी आज आप चिंतित रह सकते हैं दोस्तों आपका विफसाय और व्यापार कैसा रहेगा आज रुकावधन प्राप्त होने के योग बन रहे हैं लेकिन इसके लिए आपको लगतार प्रियासरत रहना पड़ेगा कारोबार में आज सफलता के योग रहेंगे आर्थिक नजरिये से आज का दिन आपके लिए अनुकुल रहेगा लकड़ी का कारोबार करने वाले व्यापारियों की बिक्री में इजाफा होगा व्यापारियों की बिक्री बढ़ेगी जिससे मुनाफा भी होगा युव और विद्यारतियों के लिए दिन सामाने रहेगा दोस्तों आपका घर परिवार कैसा रहेगा अपने पिता की बातों का सम्मान करें आपकी राय एहम है सबी पक्षों पर सोच विचार कर ही अपनी बात रखें घर परिवार में एविवायतों की रिष्टे की बात हो सकती है घर में कोई मांगली कारेकरम की यूजना भी बन सकती है माता दुवारा आपको सुक प्राप्त होने के योग हैं घर परिवार में खुशिया रहेंगी पति पति नहीं में कोई मीठी नोग जोख हो सकती है इससे आपके प्रेम सम्मंद और मजबूत हो जाएंगे